सो हेलो एवरीवन, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel PS trading zone पर। सो गाइस, आज मैं आप लोग के साथ अपनी Bank Nifty की बीटीएसटी एक्सपायरी का बैक टेस्ट शेयर करने वाला हूं। और अगर अभी तक किसी ने भी हमारी Bank Nifty की btst expiry strategy नहीं देखी है तो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां पर जाके उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। सो, आज हम लोग लास्ट एक्सपायरी का बैक टेस्ट करके देखेंगे कि हमारी Bank Nifty की btst expiry strategy ने किस तरीके का रिटर्न जनरेट करके हमें दिया है। और इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि मैं स्टेप बाय स्टेप आप लोग को बताने वाला हूं कि इस स्ट्रेटेजी को किस तरीके से प्ले करना है आपको। सो, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप में से कोई भी इस चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकता है और बेल आइकन को भी दबा सकता है ताकि वो आगे आने वाले वीडियोस का भी बेनिफिट उठा सके। और अगर आप लोगों ने हमें टेलीग्राम पे ज्वाइन नहीं किया है तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग वहां पर हमें ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पर मैं अपने पर्सनल ट्रेड्स भी डालता रहता हूँ और अपने ओपिनियंस भी शेयर करता रहता हूँ, तो आप लोग हमें फ्री Telegram Channel पे ज्वाइन कर सकते हैं। सो, सबसे पहले हम लोग इस स्ट्रेटेजी के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। जैसा कि मैंने आप लोग को बताया, ये जो हमारी स्ट्रेटेजी है वो एक btst expiry strategy होने वाली है। इस स्ट्रेटेजी का हमारा जो इंस्ट्रूमेंट होगा वो होगा Bank Nifty, यानी कि हम लोग इस स्ट्रेटेजी को Bank Nifty में बनाकर देखने वाले हैं। आप लोग चाहें तो सेम स्ट्रेटेजी फिन निफ्टी और निफ्टी पे भी बना सकते हैं, उसका कोई इशू नहीं है। थोड़ा सा क्राइटेरिया अलग होता है क्योंकि लॉट साइज का डिफरेंस आ जाता है। जैसे कि अभी Bank Nifty का लॉट साइज 15 है, फिन निफ्टी का 40 का लॉट साइज है एंड निफ्टी का हमारा 50 का लॉट साइज है, तो लॉट साइज का डिफरेंस आ जाता है, तो थोड़ा सा रूल चेंज हो जाता है। लेकिन ये वीडियो जो है वो सिर्फ Bank Nifty के लिए, आप लोग चाहो तो अपने हिसाब से भी डिजाइन कर सकते हो निफ्टी और फिन निफ्टी के लिए। इस स्ट्रेटजी में आपका जो मार्जिन लगने वाला है वो लगने वाला है 1.8 लाख, यानी कि 1.8 लाख का मार्जिन लगेगा आपको इस स्ट्रेटजी को प्ले करने का। अगर मार्जिन कम है तो डरने की जरूरत नहीं है, आगे चलकर मैं आपको बताऊंगा कि कम मार्जिन में भी आप लोग इस स्ट्रेटजी को किस तरीके से प्ले कर सकते हैं, इसलिए वीडियो एंड तक जरूर देखना। इस स्ट्रेटजी में आपका जो एंट्री टाइम है वो है वेडनेसडे को 3:25 पीएम, यानी कि हम लोग वेडनेसडे को 3:25 पीएम के आसपास इस स्ट्रेटजी को डिप्लॉय करेंगे, यानी कि एक्सपायरी से एक दिन पहले जब मार्केट खत्म होने वाला होगा बिल्कुल एंड पर 3:25 पीएम के आसपास हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। अब इस स्ट्रेटेजी में हमारा एग्जिट पॉइंट क्या है? इस स्ट्रेटेजी में हमारा जो एग्जिट पॉइंट है वो है थर्सडे को 3 पीएम, यानी कि जिस दिन एक्सपायरी होगी हमारी उस दिन बिल्कुल एंड में हाफ आवर पहले हम लोग ट्रेड क्लोज कर देंगे, यानी कि थर्सडे को 3 पीएम पर हम लोग अपना ट्रेड क्लोज कर देंगे। इस स्ट्रेटेजी में हम लोग जो अपना स्टॉप लॉस लगाएंगे वो लगाएंगे half percent of our capital, यानी कि 2 लाख रुपए का कैपिटल लग रहा है फॉर एन एग्जाम्पल, तो हम लोग 1000 रुपीज का स्टॉप लॉस लगाएंगे। और इस स्ट्रेटेजी में हम लोग का जो टारगेट होगा वो होगा 3 टू 5%, यानी कि इस स्ट्रेटेजी को यूज करके हम लोग कोशिश करेंगे कि 3 टू 5% मंथली बेसिस पे अर्न कर सके। अब हो सकता है कि काफी सारे लोगों को 3 टू 5% कम लगे, इसलिए आप लोग एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, वहां पर मैंने 3% की कंपाउंडिंग पावर शो करी है कि अगर आप लोग 1 लाख कैपिटल से भी स्टार्ट करते हैं और 3% भी मंथली जनरेट करते हो तो आप लोग नेक्स्ट 10 इयर्स में कितना अच्छा वेल्थ जनरेट करने वाले हैं। तो इसलिए डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना, उसको एक बार चेकआउट कर लेना, तो आपको अच्छा खासा आइडिया मिल जाएगा। तो चलते हैं stock market में और देखते हैं कि इस स्ट्रेटेजी को किस तरीके से बनाना है।
तो मैं अपने stock market के प्लेटफॉर्म पे आ गया हूँ। अब कोई भी स्ट्रेटजी बनाने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर जाके इंडेक्स सेलेक्ट कर लेना है। हम लोग Bank Nifty में बनाने वाले हैं तो मैंने Bank Nifty यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया। अब हम लोग को यहाँ पर सेलेक्ट करना है कि किस दिन हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करना चाहते हैं। तो 10 तारीख को एक्सपायरी थी, हम लोग वेडनेसडे को ट्रेड डालते हैं 3:25 पीएम के आसपास, यानी कि 9 तारीख को हम लोग को ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। टाइमिंग क्या है ट्रेड एग्जीक्यूट करने का, 3:25, यानी कि मार्केट एंड होने से 5 मिनट पहले आपको ट्रेड को एग्जीक्यूट कर देना है। अब ट्रेड क्या है, इसका लॉजिक अच्छे से समझना। जहां पर भी करंट मार्केट प्राइस चल रहा होगा Bank Nifty का, वहां से 100 points out of the money put side पर, यानी कि अगर यहाँ पर स्पॉट प्राइस चल रहा है 44,900 का एटीएम प्राइस चल रहा है, तो वहां से 100 पॉइंट्स में चला जाऊंगा ओटीएम पुट साइड पे, तो हो गया 44,800। तो यहाँ पर मैंने 44,800 का एक लॉट बाय किया। अब ऐसे तीन लॉट मुझे सेल करने हैं जिसका मुझे टोटल प्रीमियम रिसीव हो सके 140 के आसपास। तो सिंपली आप एक फॉर्मूला लगा सकते हो, जो भी आपने खरीदा उसको डिवाइडेड बाय 3 कर दो, उसके आसपास का प्रीमियम आपको तीन लॉट बेच देना है। तो यहाँ पर लगभग लगभग 45 यानी कि 42 के आसपास मुझे मिल रहा है, तो मैं इसको तीन लॉट सेल कर दूंगा और आपकी सिंपल बेसिक स्ट्रेटजी बनकर रेडी हो जाएगी। अब एक बार चेक कर लेते हैं कि इसमें हमारा मार्जिन कितना लगा, मैक्स प्रॉफिट क्या है, प्रोबेबिलिटी क्या है, ये सब सारी चीजें हम लोग एक बार चेक कर लेते हैं। जैसा कि वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आप लोग को बताया था कि आपका एस्टिमेट मार्जिन आपको 1.8 लैक्स के आसपास लगेगा, तो उतना ही लग रहा है। अब अगर आप लोग चाहते हो कि मेरा मार्जिन और कम लगे तो आप क्या कर सकते हो, आप डीप ओटीएम के दो पुट ऑप्शंस और बाय कर सकते हो, तो उससे जो अभी आपका मार्जिन 1.8 लैक्स लग रहा है तो वो कम होके 1.5, 1.4 के आसपास आ जाएगा और आप लोग कम मार्जिन में भी स्ट्रेटजी को कर पाओगे। आपको कुछ नहीं करना, सिंपली डीप ओटीएम के दो पुट ऑप्शंस और बाय कर लेना और आप कम मार्जिन में भी ट्रेड कर पाओगे। मैक्स प्रॉफिट कितना हो सकता है इस स्ट्रेटजी में, वो है 2.3% के आसपास, यानी कि 42 4300 के आसपास हमें मैक्स प्रॉफिट हो सकता है। प्रोबेबिलिटी अभी आपके फेवर में नहीं है, 30% ही प्रोबेबिलिटी है। 30% प्रोबेबिलिटी क्यों है? क्योंकि मार्केट यहाँ से कितना भी अपसाइड चला जाए, कितना 1000 पॉइंट, 1500, तो उसमें आपको सिर्फ 200 रुपीज का ही लॉस होगा। इसलिए यहाँ पर प्रोबेबिलिटी कम बता रही है, क्योंकि आपको यहाँ पर लॉस होगा लेकिन वो बहुत ही छोटा लॉस है, वो सिर्फ 200 रुपीज का ही लॉस होगा। लेकिन अगर मार्केट हमारे फेवर में आ जाती है तो हमें बहुत अच्छा भी प्रॉफिट हो सकता है। तो अब मैं इसको 15-15 मिनट करके आगे करने वाला हूँ और देखते हैं कि इस वीक हमें इस स्ट्रेटेजी ने किस तरीके का परफॉर्मेंस करके दिया है। तो मैं इसको 15 मिनट आगे कर रहा हूँ। नेक्स्ट डे मार्केट जैसे ही ओपन हुआ तो आपको 471 रुपीज का लॉस हो रहा है। क्या अभी आपका स्टॉप लॉस हिट हो रहा है? तो नहीं, क्योंकि हमारा 1.8 लाख का कैपिटल लगा है तो हमारा 900 के आसपास का स्टॉप लॉस होता है। ठीक है, मैं इसको 15 मिनट्स और आगे कर रहा हूँ। ठीक है, लॉस थोड़ा कम हुआ, 234 रुपीज लॉस बचा। ठीक है, 10 बजे के आसपास आपका loss almost cost to cost हो गया, सिर्फ 55 रुपीज का लॉस बचा है। ठीक है, 10:15 के आसपास आप प्रॉफिट में आ गए 172 रुपीज। ठीक है, 2026 पे आप लोग को 100 रुपीज का प्रॉफिट हो रहा है। ठीक है, थोड़ा सा इसको आगे कर रहा हूँ। ठीक है, 132 रुपीज का प्रॉफिट हो रहा है। ठीक है, इलेवन साढ़े ग्यारह बजे के आसपास आपको चार सौ रुपए का फायदा हो रहा है। ठीक है, बारह बजे के आसपास आप लोगों को सेवन थर्टी सिक्स रुपीज का प्रॉफिट हो रहा है। ट्वेल्व ट्वेंटी सिक्स के आसपास आप लोग को थाउजेंड रुपीज का प्रॉफिट हो रहा है। अब आप लोग चाहो तो इस स्ट्रेटजी को यहाँ पर नॉर्मल छोड़ भी सकते हो और यहाँ पर एक एडजस्टमेंट भी कर सकते हो। तो वो एडजस्टमेंट मैं आप लोग को बता दे रहा हूँ, अगर आप लोग चाहो तो उसको भी फॉलो कर सकते हो। आप लोग को कुछ नहीं करना, यहाँ पर आपका पुट साइड तो अच्छा खासा सेफ है, लगभग लगभग एक परसेंट तक आपको यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। अब जो आपको ऊपर की तरफ 200 का लॉस हो सकता था उसको भी आप रिकवर कर सकते हो, उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है। जो भी आपका ब्रेक इवन था यानी कि फोर्टी फोर एट हंड्रेड, उसको आपको एक लॉट बाय करना है और वहां से सिर्फ हंड्रेड पॉइंट्स दूर आपको एक लॉट सेल कर देना। तो अब आप नीचे की तरफ देखेंगे तो यहाँ पर सिर्फ एक स्पाइक बचा हुआ है। यहाँ पर आपको अगर मार्केट बंद होती है तो फोर हंड्रेड रुपीज का लॉस हो सकता है, वो भी अगर तीन बजे तक रहेगा तो भी आपको प्रॉफिट होगा। और अगर मार्केट अब यहाँ से डाउनफॉल दिखाती है तो अभी आपको जितना प्रॉफिट हो रहा है यानी कि थाउजेंड रुपीज के आसपास का उतना प्रॉफिट रहेगा। और अगर मार्केट यहीं पर बंद हो जाती है तो, तो आपको प्रॉफिट होना ही होना है। तो इसको थोड़ा सा और आगे करते हैं और देखते हैं कि इस वीक कैसा इसने रिटर्न दिया। तीन बजे तक हम लोग इसको होल्ड करने वाले हैं, ठीक है। मैं इसको आधा घंटा और आगे कर रहा हूँ, ठीक है। प्रॉफिट उतना ही है, ठीक है, ओके। थोड़ा सा प्रॉफिट कम हुआ, सिक्स थर्टी सेवन के आसपास प्रॉफिट आ गया, ठीक है, सिक्सटी रुपीज के आसपास प्रॉफिट, ठीक है। लगभग लगभग तीन बज चुके हैं। अब हम लोग को ये ट्रेड को क्लोज कर देना है। तो अगर इस एक्सपायरी पे आप लोग ये ट्रेड बनाते हो तो लगभग लगभग 1.5% का रिटर्न जनरेट करते, यानी कि लगभग लगभग 3000 के आसपास का आपको प्रॉफिट होता। आपकी कैपिटल थी टू लैक्स रुपीज के आसपास, यानी कि इस स्ट्रेटजी को यूज करके आप इजीली महीने का थ्री टू फाइव परसेंट का टारगेट अचीव कर सकते हो। तो I hope कि आप लोग को ये स्ट्रेटजी अच्छी लगी होगी और अच्छे से समझ में आई होगी। एक बेसिक सा एडजस्टमेंट है, अगर आप लोग चाहें तो वो कर सकते हैं और अगर नहीं चाहें तो नहीं कर सकते, क्योंकि अप साइड में आपका लॉस लिमिटेड है, सिर्फ टू हंड्रेड रुपीज का लॉस हो सकता है। एंड अगर आप लोग वो टू हंड्रेड का लॉस भी बियर नहीं करना चाहते तो एक एडजस्टमेंट बता दिया मैंने आपको, तो आप लोग इस तरीके से कुछ इस स्ट्रेटजी को प्ले कर सकते हैं। I hope कि आप लोग को ये स्ट्रेटजी अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आप में से हमारे साथ जुड़कर लाइव मार्केट में कोई भी ट्रेडिंग करना चाहता है तो नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे हमें मैसेज ड्रॉप कर सकता है, हम लोग वहां पर डिस्कस करके लाइव मार्केट में ट्रेडिंग कर सकते हैं। और इस स्ट्रेटजी को लेकर अभी भी कोई डाउट आ रहे हैं तो आप नीचे कमेंट में पूछ लीजिएगा या फिर हमें पर्सनल मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप में, तो मैं वहां पर आप लोग को आंसर कर दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.